This would have been the argument.
आज से दस साल पहले यह बहस हो सकती थी कि लोग कहते, पानी तो पानी है, एक पानी दूसरे पानी से अलग कैसे हो सकता है? अगर पानी से सारी गंदगी निकाल दी जाए तो हर पानी समान है। आज से दस साल पहले यह बहस हो सकती थी, लेकिन आज नहीं। आधुनिक विज्ञान स्पष्ट शब्दों में कह रहा है कि जल किसके संपर्क में रहा है, उसके आधार पर यह अलग तरह से पेश आता है। ये एक स्थापित तथ्य है, क्योंकि पानी की भी यादाश्त होती है। अब जहाँ तक गंगा जल की बात है, इसकी विशेषता यह है कि यह कुछ खास इलाकों से होकर बहता है, कुछ खास हिस्सों से होकर बहता है, जिनका प्रभाव इस जल पर पड़ता है। और ये एक या दो पीढ़ियों की बात नहीं है, सैकड़ों पीढ़ियों से लोग उन इलाकों में आध्यात्मिक साधना करते रहे हैं, वो इस जल के संपर्क में रहे हैं, उनकी साधना का फल उस जल में मौजूद है। सुंदरलाल बहुगुणा लोगों के सामने इसे साबित करते रहे और अपनी जान भी दे दी। बदकिस्मती से कोई खास नतीजा नहीं निकला।
Uh, but
लेकिन गंगा नदी के किनारे रहने से ही उनकी अपनी सेहत में बहुत बड़ा बदलाव आया।
now
अब क्या यह केवल भावना है? नहीं, लेकिन साथ ही क्या गंगा में आज भी वही पानी है जो पहले हुआ करता था? नहीं, क्योंकि आज जो पानी आप पी रहे हैं उसे दो तीन जगहों पर बांधों से रोका जाता है और एक जगह पर तो बाँध में बहुत देर तक रोका जाता है और फिर छोड़ा जाता है।
In two, three different places and one dam is for a long period of time and then let out. It is not the same
बदकिस्मती से अब इसमें वो बात नहीं रही। ये एक चीज हमें नहीं करनी चाहिए थी।
This is one thing we should have not done.
अगर हमें बिजली चाहिए थी तो इसके कई दूसरे तरीके हैं।
If we want electricity, there are so many other ways to do it. This is one thing we should have not done because Ganga had a special quality.
ये एक चीज हमें नहीं करनी चाहिए थी क्योंकि गंगा में एक विशेष गुण हुआ करता था। अब हमने हिमालय में गंगा के ऊपर एक बाँध बना दिया है जिसकी कोई जरूरत नहीं थी, बस थोड़ी सी बिजली बनाने के लिए।
Now we in Himalaya, which is absolutely unnecessary, just for little bit of electricity. Anyway, the amount of sediment that comes in Himalayas, all these dams will be filled in no time.
वैसे भी हिमालय से जो गाद या तलछट आता है उसकी वजह से कुछ ही समय में ये सारे बाँध भर जाएँगे। आने वाले 20-25 सालों के अंदर ये बाँध किसी काम के नहीं रहेंगे।
In another twenty-five years, these dams will be useless unless major dredging activities have to happen.
गाद को निकालने के लिए बड़े पैमाने पर तल की खुदाई करनी होगी और आप इस गाद को कहाँ डालेंगे?
And where will you put that silt? None of the dams we've been able to clean properly.
हम किसी भी बाँध से ठीक से साफ नहीं कर पाए हैं।
Dams across Mahanadi, Hirakud, everything is, is all loaded up, useless and now, simply because they
महानदी के ऊपर बना हीराकुंड बाँध वगैरह सारे भरे पड़े हैं, वो बेकार हो गए हैं क्योंकि उनमें इतना सारा गाद भरा हुआ है।
the amount of sediment that comes in the Himalayas probably twenty-five times higher than in a normal
हिमालय से आने वाला गाद किसी सामान्य नदी की तुलना में शायद 25 से 50 गुना अधिक होता है, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो इलाका ही ऐसा है।
terrain and the nature of the terrain.
तो मुझे लगता है कि ये शर्म की बात है कि बिजली के लिए हमने गंगा पर बाँध बना दिया।
So, I think it it was a for electricity, we could have different ways.
हम कई दूसरे तरीकों से भी बिजली पैदा कर सकते थे।
ठीक है, लोगों को बिजली की ज़रूरत होती है तो मैदानों में हमने किया है, पर वो एक नदी जो इस देश की चेतना है, हम उसे तो अकेला छोड़ सकते थे। आज गंगा नदी में आने वाला ज़्यादातर पानी सुरंगों से होकर गुजरता है, ये टरबाइनों से होकर बाहर आ रहा है, इसीलिए मैं दावे के साथ नहीं कह सकता कि इसमें वैसे ही गुण हैं, लेकिन फिर भी चाहे आप यकीन करें या न करें,
If you touch the
अगर आप पानी को छूते हैं तो आप देखेंगे कि ये बहुत अलग है, क्योंकि मैंने हिमालय में लगातार 27 सालों तक ट्रैकिंग की है। हर साल मैं वापस जाता था। मैंने देखा कि बस एक ग्लास पानी पीने के बाद मुझे कुछ खाने की ज़रूरत नहीं होती थी और मैं सारा दिन चलता रहता था। बस एक ग्लास पानी। आप भर पेट पानी पीजिए और यह आपको ऊर्जा देता रहता है। ऐसा और कहीं नहीं होगा। अगर आप ऊपरी इलाकों में जाएँ, अगर आप गोमुख और उन इलाकों की ओर जाएँ, तो पानी निश्चित तौर पर खास है। नीचे आने पर इन टरबाइन वगैरह की वजह से पहले जैसा नहीं रहता, पर फिर भी उससे तो अलग ही होता है जैसा आप दूसरी जगह पाते हैं। तो यह भावात्मक पहलू नहीं, इसका एक वैज्ञानिक आधार भी है। बदकिस्मती से हम उस वातावरण को बरकरार नहीं रख रहे हैं, हम उसे नष्ट कर रहे हैं और चाहते हैं कि पानी वैसा ही रहे। कुछ समय बाद ये ऐसा नहीं रहेगा।